अब देखिए अगर इसके heading पे जाए तो goods sent to branch not given समझ में और इस सवाल में हमने stock में से क्या निकाला था यह तो हमने करी लिया यह आपका जर्नल सवाल है इसमें ऐसा कुछ नहीं है जो कि आपको सोचना होगा सर यह जर्नल सवाल है इसमें कुछ heading भी नहीं डाला उन्हें बोला भाई तु एक बार एक question दे दिया एक बार करके देख लो क्या आता है ठीक है और गुट्स रिसीव है से ठीक है सब कुछ एकदम जर्नल है बस यहां पर एक point आ गया अलवाइंस अलवाइंस कस्टमर सेलिंग प्राइस अल्रेडी अड़ेस्ट वाइल द इन्वाइस चलिए मैं इसके उपर स्टार बना दिता हूं और आप बहुत सारा दिमाग लगा यह इस पर आपने खुद कर तो यानि सर इस सवाल का key point इनका क्या है बताने का जो हम stock account बनाते है न जो balance CD हमें given होता था वो balance CD हमें given तो सर यह balancing figure निकल जाएगा यह सिखाना चाहरा है इस सवाल में यह बाकि सब कुछ सेम है देखो stock opening दे रखा है debtor दे रखा है goods into branch दे रखा है sales दे रखा है cash दे रखा कहता है on car limited है दो branches एक जैपूर है और एक लखना हुआ है goods are invoice branch cost plus this expense यह from the following necessary stock debtor system अब हमें यह पता करना है कि हमारा जैपूर है तो कौन से ब्रांच है जैपूर branch हम कौन से ब्रांच है जैपूर अब कहता है goods न लखनाउ कहा कहता है goods transfer from लखनाउ से जैपूर तो हमारे पास नहीं हमारे पास आया है इसी वह ने कहता है goods transfer from लखनाउ branch to जैपूर branch हम जैपूर ब्रांच के लिए काम कर रहे हैं ध्यान से समझेगा हम किस के लिए काम कर रहे है और लखनाउ से समान आ रहा है हमारे पास तो हमारे stock क्या होगा कम होगा जब समान आगा तो बढ़ लखनाउ अलग है लखनाउ से समान हमारे पास आ रहा है तो stock क्या होगा बढ़ेगा तो stock बढ़ेगा तो stock account में इंपक्त आएगा और stock account के किस साइड आएगा debit side यह हम पिछली class में हमने थोड़ा बहुत देखाता है तो इस point में यह आपसे करवाएगा कहता है आपका shortage सर य नॉर्मल को पच्चे करें सर वीड वाइस कट रही है अब चेक करिए कि क्लियर मैंने थोड़ा से विंडो शिफ्ट कर दिया थो shortage of stock branch at branch एक होता है एक दे रखा है shortage और एक shortage ब्रांच में है तो सर हमारे ब्रांच वाला पार्ट है यह shortage पता नहीं तेरा कहां पर हुआ है एच्चो में हुआ तो यह काम का नहीं है दो shortage दे रखा है एक ब्रांच का shortage दे रखा है और एक बोले के भाई पता नहीं कहीं पर ठीक है और जो मैं डिसकस कर रहा हूँ न ये वीडियो भी आपको मिल जाएगी ताकि आप बाद में देख पाओ कि इसमें क्या मैंने बताया था एक्स्ट्रा जो की कोश्चन आपको रोख सकता है करने से ठीक है चलिए इसके बाद यहां पे सौटेज सौटेज का मतलब पता ह इस अकाउंट में क्या चाहता है बस थोड़ा आपको कोपरेटिव होना पड़ेगा क्यों की सार एक्जाम पास में है जब हम ब्रांच स्टॉक बनाएंगे न तो इस सवाल में सब कुछ गीवन है सब कुछ गीवन है सब कुछ गीवन है सब कुछ फिर भी इधर इस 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 बाइड़ निकलता है बाइसाइड जो भी बैलेंसिंग फिगर होगा आप आंसर में भी चेक कर सकते हों जेक करते जाएए बाकि सब कुछ डेटर वेटर गुट सेंट इन्वाइस प्राइस सब कुछ गीवन है जिसमें कोई दिक्कत नहीं है रिटन टू एक्समेंस फेड बाइस चोप अकांट इन्वाइस ब्रांच डेटर चैक करिया सोटेज निकल रहा है na लगत फिकहन फिर प्रपेर बरांच बुक में ब्रांच सुक अकांट बनाते हैं ब्रांच डेटर बनाते हैं ब्रांच अप्स असर च कि प्रांच गीवन अन सब कुछ स्टॉक में गीवन है लेकिन इधर फिर भी कम पड़ ज्यादा आ रहा है बैलेंस तो आप इधर जो बैलेंस आएगा उसको मैच करेंगे सर प्लस से यानि सब कुछ गीवन है सर ओपनिंग स्टॉक गीवन है क्लोजिंग स्टॉक गीवन है सौर्टेज एबनॉर्मल लॉस सब गीवन है फिर भी बैलेंसिंग फिगर कि इधर आ गया इधर आ गया अब इसको किस नाम से लिखे तो इसको लिखना होता है सर प्लस के ना नॉर्मल और ऐसे इसको क्या मानना आपको नॉर्मल प्रॉफिट है तो जब ब्रांच अड्जेस्मेंट में जाएंगे न तो ये वाला टू में निकला है तो किधर जाएगा बाई में पूरा सरप्रस आ जाएगा जो भी निकलेगा लोडिंग कुछ नहीं पूरा नॉर्मल लॉस को भी क्या करते हैं पूरा ही दिखा देते हैं आपन तो ऐसे ही ये पूरा आ जाएगा हमारे समझ रहे हो देखिए आप आंसर में देखिए बस एक-एक अड्जेस्मेंट मानलो अड्जेस्मेंट ही हो गया सर कि दिखा यह बुक दिखा यह निखाना कि प्रोग्राम और समय होगा यह सवाल कि 17 अब यहां देखिए कुश्चन में न सर प्लस निकल रहे है कितना अग्यारहजार आप क्षोब्रा साथे आरे सब्सक्राइब्स का आओ मैंने गलत ब hij sellers को भी आर्ण्वांवल मानना थिया है चाहे सोटेज निकले वो भी एबनॉर्मल और इस पोईलेज निकले वो भी एबनॉर्मल और जबकि अभी पीछे करा था हमने साइद यह आला सोटेज वाला कुछन ना इस पोईलेज इस पर एबनॉर्मल के इमान के करा था ठीक है ना हो जाएगा ये भी आप इसमें सवाल में देखिए ऐसा कौन सा पॉइंट है मैं फिर भी डिसकस कर लेता हूं कहता है भी या ब्रांच ने भेजें समान कहता है कॉस प्लस पचास परसेंट तो सेल्स पे होता है वन बाइ ठी या दोगा 33.33 कहता है इनवाइस प्राइस पर सारी चीज आ रहे है रिटन आ रहा है कहस आ रहा है डिसकाउंट आ रेंट पैटी कैस पैटी कैस पर भी मैं डिसकस कर लूँगा क्या होता है पैटी कैस यह रिवीजन ओनली ये करने में मज़ाएगा रिवीजन कि मैं पता ही क्या होता है कि मतलब तुमने सब कुछ सीख लिया है एक बार सवाल को कर लो अगर यह हो जाता है तो समझ लो जितना पीछे कर रहा है वह रिवीजन हो गया है तो मैं यह वाला सवाल अभी करने वाला हूँ प्रवीजन ओनली इसको लगा लेते हैं स्लाइड पर इस पॉलेज़ इस नोट है चलिए सर चलिए और नीचे देखो पता कि क्या लिखा हुआ है जो मैं बता रहा था देखो मैं ना क्यूंकि मैंने इस भुक को इतनी बार करा दिया ना बच्चो को मुझे तो पता ही यह क्या पूछा जाएगा इस भुक में पिछले दस साल से तो यही बुक करा रहा हूँ बच्चो को तो देखो पहले मैंने बताया था कि लास्ट में सवाल में आपसे क्या बोला जा सकता है बहुताइब को वहाँ दो दो तरीके से पूछ ने खरीयमे और वहाँ है तो स्मौझपर में आपको पेपर एक्जाम में नहीं आएगा एक्जाम में एक ही मैथड आएगा यह अपने आपको चेक करने के लिए भाई आप सीख रहे हो पता देना के भाई यह दोनों मैथड में से प्रॉफिट सेमी आता है चलिए सवाल आपके सामने है दीपक कहना है कि सार वाटसप पे वाटसप पे डाउट सॉल्व बिल्कुल करते हैं लेकिन कल से आपको पता ही है कि स्टेटेजी चल रहा था थोड़ा बहुत तो कल से मैंने किसी का डाउट सॉल्व नहीं किया है करते हैं वैसे कल से डाउट सॉल्व नहीं किया है मैंने फिलाल एक दो दिन हो गए हैं थोड़ा बहुत इसी में बिजी रह गए हैं बाकि डाउट आपके सॉल्व होंगे और जैसे आपके लाइव क्लास के अंदर तो जो मर्जी पूछो मैं तो बताई दूँगा जो वाट्सप वाले डाउट है वो थोड़ा सा एक दो दिन में ठीक हो जाएगा वह ब्रांच स्टॉक बनाना है अड्जस्मेंट बनाना है ब्रांच प्रॉफिट एंड लॉस बनाना स्टॉक रिजर्व अकाउंट बनाना स्टॉक रिजर्व पर मैं कोश्चन मार्क लगा दूँगा अभी नहीं सिखाऊंगा क्योंकि वह बच्चा कंफ्यूज हो जाता है मैं सबसे लास्ट में बता दूँगा यह वाला कोश्चन लेगे ठीक है न तो क्या बनाना है अगर हम देखें ना इसको अगर आप ठीक से एक बार और जितने कोश्चन मैं करवा रहा हूं जितने कॉंसर्ट करा रहा हूं एक बार आप ठीक से ढंग से देख लो आप इसको अगर तो उसमें क्या रहेगा आपका न रिवाइज हो जाएगा अच्छे सो और आपको प्रॉब्लम ही नहीं आनी डेटर अगेन यहां बना लेते हैं यह ब्रांज स्टॉक्त यह ब्रांज स्टॉक्त मैं पर्टिकुलर डेबिट क्रेडिट नहीं लिख रहा है सा नहीं कि आपको नहीं लिखना आपने भी लिखना है यह डेटर अकाउंट ठीक है सर एक पीछे बना लेते हैं एक और अकाउंट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि आपके लिए काम का भी है और फिर थोड़ा टिपिकल भी उसमें सेक्शन लिखने नहीं लिखने कैसे करने नहीं करने वो जरूर ध्यान दीजिएगा 10 से 15 दिन में आप लोग का हो जाता है तो बहुत बढ़िया बात है हूँ शाम की टाइमिंग है कितने बज़े की टाइमिंग है लोकी TTS 5 से 6 तो TTS 5 से 6 तो अभी चल रहा है और लेकिन ये TTS नहीं रहने वाला इसे हम regular करने जा रहे हैं तब इसलिए बस करता होगा TTS में कहा होगा 15-30 TTS में कितने classes ही हो जाएगी आपकी 5 से 6 इसे regular करने वाले और ऐसा हो भी सकता है कि एक पार्ट आपको आनंसर करवा रहे हैं तो एक पार्ट जल्दी cover करवाने के लिए शायर एक पार्ट जो है partnership act वाला वो मैं करवा दू फटा फट और LLP वाला मैं करा दू क्योंकि ये मेरा ही subject है आगे चलके मुझे LLP accounting में पढ़ाना ही है आगे चलके आपको partnership उसमें प बेला बेली जो भी पाट आता है हमारा वह सारा वह अनंद करा देंगे बाकी मैं करा दूँआ क्योंकि time का बहुत कंजिस्टेड है नहीं तो मैं करा देता ज्यादा नहीं है मेन होता है उसके अंदर समझना ठीक है है एक bailment and pledge ठीक है bailment and pledge जब law पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि जिसे हिंदी में सुत्रवगी कहते हैं कि अगर आप मेरे मोबाइल ले और आपने क्या करा मोबाइल को तोड़ दिया तो मैं आपके उपर केस कर सकता हूं मेरे को उसी कंडिशन में मिलना चाहिए वापस चलिए कैता है सुभास electronic has the branch in Chandigarh at Gualier home goods are invoice cost plus 25% सर cost plus 25% सीधी सी बात है कितने percent पे खेलेंगे हम 20% पे करेंगे the following information transaction Chandigarh branch PR ended 31 March कैता है stock at invoice price opening balance है तो balance BD balance BD सर 40,000 balance BD के बाद debtor का account BD to balance BD 12,000 सर एक पैटी कैश बोला है मैं यहीं पैटी कैश बनाओ पीछे बनाओ वाँ तो ज्यादा बढ़िया है एक पैटी कैश expense account भी बना देंगे बोला नहीं है इसने चलिए सर इसके पैटी कैश expense का 500 रुपिया तो यह पैटी कैश हमारे क्या होता है सर पैटी कैश हमारा होता है क्या क्या एसेट ध्यान रखेगा क्यूं होता है सर एसेट चलो चर्चा करी लेते आ गए तो पैटी कैश का मतलब होता है कि आपको और एक इखटा लंसम अमाउंट दे देता है कि कोई भी अगर ऑफिस में आता जाता है तो उसके लिए खर्चे यानि रोज मर्रा के खर्चे के कि लिए खट पैसा दे दिया मैने मालों आपको 5000 रुपे दे दिया के खर्चे के लिए 5000 रुपे आपको डेली के खर्चे केで게 लिए मैंने दे दिया तो मैंने अभी आपको 5000 भी खर्ट तो नहीं हो तो मिरे लिए वहे ऐसेट ले वापस तो वह assets है तो petty cash assets है तो जब भी आपको petty cash बढ़ाना हो यानि जब जब आपको मैं पैसा देता जाओंगा देता जाओंगा आप इधर लिखते जाओगे और जैसे ही आप खर्चते जाओगे कि इधर लिखते जाओगे buy side तो सबसे पहले इधर क्या आएगा sir to balance bd आएगा और जो बच जाएगा वो कि इधर आएगा buy balance cd अगर head office मुझे पैसा देता जाएगा देता जाएगा मैं इधर लिखूँगा और balancing figure इधर जो भी निकलेगा इस side में जो भी balancing figure निकलेगा वो क्या होगा use use का मतलब expense ऐसे समझेगा आपको मैंने सुभे सुभे 5000 रुपे आपके पास पड़ा था मैंने 2000 रुपे और दे दिया खर्चे के लिए पूरे दिन का खर्चा करना total payment कितना हो गया साम को आपने बोला सर 500 रुपे मेरे पास बचे हुए हैं तो मैंने बोला भाई बाकी कहां गये आपने बोले 25 रुपे क्या हो गये खर्च और P&L के अंदर खर्चा आता है तो यहाँ petty cash अगर मुझे लिखना होगा तो खर्चा बताईए कितना लिखूँग लिख दिया और जो एचो ने दिया वह यहां लिख दिया यही करते थे तो उससे क्या होता था ओवर ऑल ओटोमेटिकली खर्चा यहां पर आ जाता था जैसे कि मैं इसको अगर पूट करूं तो ओपनिंग बैलेंस इधर क्लोजिंग बैलेंस कितना 500 और मैंने कितना दिया त 500 तो वहां वाले पे डेटर सिस्टम के अंदर हम दिखाते तो ओपनिंग क्लोजिंग और इधर एच्चो से तो उसके अंदर आ जाता था हमें दिखता नहीं था लेकिन इस वाले अकाउंट में तो आपको एक्समेंस दिखाना पड़ेगा तो इसलिए यहां पे मैं एक अका सर बीडी सवाल में 500 रुपे कहता है आ जाईए सर आगे हम पेटी केश के बाद आ जाते हैं ट्रांजेक्शन 21 बाइस में गुट्स सेंट टू ब्रांच अट इन्वाइस चार बीस तो गुट्स सेंट इसके बाद कहता है के गुट्स रिटन टू एच्चो हैड ऑफिस इन्वाइस प्राइस बाइटन इसके बाद कैश सेल्स तीन लाग एक लाग एक लाग पांच हजार क्रेडिट सेल्स हो गया नॉर्मल लॉस अब देखो नॉर्मल बता दिया इसने देखो कितना असान कोश्चन था एनल लिख रहा हूं में कि तेंसों पचान गूट्प्रेश्चन गुट्स प्लीफट्रेम्नार्मल धिफट्र का मतलब होता है छोड़ी हो जाना इसा कि दुकान को डाउं से समानना छोटे-मोटे-चूरी यह हो जाते ऊसे प्लीफट्र बोलते हैं जैसे मान लेते हैं कि चूहे ने खा लिया और इसके बाद insurance company paid loss by fire जब insurance company payment करती है तो याद होगा पी एंडल में मैंने लिखवाया था format में के बाइया यह होगा आपका trading और यह होगा trading और insurance company दे तो इधर लिख देना कितने चार तीन चलिए insurance company ने तीन हजार दिया cash sent for petty cash 32,000 रुपए cash sent for petty expense तो किसने भीजा head office ने बोला ले भाई 32,000 खर्च कर लिए तो ठीक है भाई 32,000 खर्च करने की बात कर रहे है तो एच्चो से आज गया पैसा इसके बाद bed debts चंडीगड तो bed debts इधर आ जाएगा और यही bed debts दूसरी entry यहां भी कर देंगे हम two bed debts इसके बाद goods transfer to gualier branch under instruction गौालियर branch को transfer देखो two word है तो हमने दिया होगा और वैसे भी देख लो हम कौन से branch बना रहे हैं हम बना रहे हैं क्या चंडीगड और हम gualier को transfer कर रहे हैं तो इसका मतलब सर अगर हम किसी को दे रहे हैं तो हमारा stock कम हो रहा होगा तो हम किदर लिखे आइस जाने बाइस है बाए गुड्ट ट्रांसफर कितने का 12 थी ठीक है और कहता ही कि गुड्ट ट्रांसफर टू गॉलियर एस पर दा इंस्ट्रक्शन प्रॉम है चो अच्छा यह पूरा यही पार्ट है न इनस्वारेंस चार्ज पेड बाई चो एक्चो ने पेड़ किया या कोई भी पेड़ करा खर्चा तो हमारा खर्चा रहेगा और यहां आजाएगा इन्सॉरेंस गुट्स रिटन बाइड़ डेटर डेटर वापसी कर रहे है तो बाइड़ रिटन और जब रिटन करेगा तो हमारे स्टॉक भी बढ़ेगा न इसके बाद बैलेंस पेटी केश का दे दिया बैलेंस डेटर का बाइड़ बैलेंस सीडी सर बाइड़ बैलेंस सीडी कितना है डेटर का या राजा और स्टॉक का बोलता है हम नहीं बता रहे तुम बताओ और पेटी केश का कितना दे दिया धाई सो तो सर यहाँ पर जो भी निकलेगा वो consume निकल जाएगा फटाफट निकाली लेते हैं 32 और 200 माइनस करो क्या आजाएगा by consume या या by expense कितना आएगा माइनस करो 31,000 और ये 31,000 खर्चा है क्योंकि तो ये खर्चा आजाएगा 250 cash ये 30 हाँ तो ये अच्छा इधर 150 इधर 250 करते हैं 30 कितना आएगा ये 3931 सही बोला है 900 30,000 हैगा ठीक है आज आते हैं पैटी कैस हो गया ये हो गया गुट्स ट्रांसफर टू ग्वालियर गीवन एज इन ट्रांजिट कहता है बही है जो मैंने समान भेजाने ग्वालियर वो ट्रांजिट में है और रस्ते में तो मैंने भेजा है न तो रस्ते में तो तू समझ आगर मेरे पास आ रहा होता तो फिर मैं समझता सिधी बात है तो इस ट्रांसफर का कोई मतलब नहीं है फिर ब्रांच स्टॉक बना रहें सारी चीज़ें हम बना के चल रहें किसी के ऊपर कोश्चयन मार्व ओके अब बात करते हैं फटाफट यहां से टोटल करने का टोटल करो चालिस चारवीस, चारशाथ, पांसो मैंने देखो फटाफट कर लिया टोटल आपने भी करना है बैलेंसिंग फिगर निकालो क्या आता है चारशाथ पांसो फटाफट से निकालो तेजी में मैं इसको भी बंद कर दूएं तू credit sales डेटर को भी ध्यान देखना देखो credit sales उठागे लिखना हूँ यही रखा था सवाल में एक अस्ती, एक बीस, तीन लाख buy cash क्या? कहाँ पर, एक लाख, यह, चलो उपर आला बता हूँ, मैं देख लेता हूँ पर्टी बना रहा है, पक्का नहीं भाई, book के अंदर कुछ भी दे रखा हूँ, हमारा भी आना चाहिए न यही आ रहा है, सेम आ रहा है ठीक है, देख लो एक बार, mobile में देखो ऐसी गलती होई जाएगी अब चलिए, यह account prepare यहाँ से balancing figure निकाल लिए क्या निकलेगा, यहाँ से balancing figure, cash एक तालिस, एक सो पचास, चलिए दिखा दो calculator नहीं निकल रहा हूँ बारह हजार, अश्टी हजार, एक लाक明 Gmail, मैंन स्चार सो, पांशो, ग्यारह हजार यहाँ आ गया, एक अश्टी एक सो ठीक है न, चलिए अब लोडिंग की बात करते हैं यह account भी फुल बन गया अब loading इस पे निकलेगा इस पे निकलेगा इस पे सब पे कितना लगी गा 20-20% buy side में आएगा ठीक आप पताईएगा देखके तो buy side में loading आएगा पहले opening stock पे loading 40 पे 20% buy आपका good cent पे loading आपका कितना था 41 4 4-20 का 84 इसके बाद क्या था सर buy goods return भी था न return कितना आएगा 500 का return ही था 500 का कितना आएगा हाँ return पे कहा हाँ दूसरा लग रिटन पे लगे एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट हाँ return पे नहीं आएगा पाइगा इस पे नहीं आएगा इस पे नहीं आएगा बाकी यह वाला रिटन पे आएगा यह वाला रिटन पे आएगा तो टू लोडिंग किस किस चीज पे लोडिंग है यह बता दो मुझे इसको नहीं की पर copy कर लेते हैं नॉर्मल लॉस और लोग बहुत सारा लिख लिए है रिटन पे आगे हमारा तीन हजार ट्रांसफर बारा हजार गुट्स ट्रांसफर बारा हजार पे कितना आएगा 2400 यहाँ पे आगे है नॉर्मल पहले हमारा क्या है रिटन कितना था ट्रांसफर इसके बाद Normal Lord पूरा ही कितने इसके बाद shortage था shortage था ішपोईल पहले फ्लीफर था न एक normal loss है हमारा और एक gold फ्लीफर है एक loss by fire है तीन ओर है तो सर एक आगया हमारा loss by fire कितने रुपे का था एक प्लीफर्ड और एक टू लोडिंग क्लोजिंग स्टॉक बताईए ये कितना था प्लीफर्ड पे यहाँ छे सो तो यहाँ पे छे सो था तो चौदा सो यहाँ फायर पे आठ सो तो यहाँ यहाँ बारा सो सही चल रहे है ना अब लोडिंग क्लोजिंग पे क्लोजिंग कितना एबनॉर्मल है ना एबनॉर्मल लॉस बाई फायर में चार हजार का आठ सो आ गया और उदर बत्तिस सो आएगा फिर मैंने बारा लिखा है ठीक है अब आ जाते हैं आगे किसका एक एक तालिस एक सो पचास का बीस परसेंट अठाइस दो सो तीस अठाइस दो सो तीस अब फटा फट से निकालते हैं जी पी 84 और एट 92 अब माइनस कर दो 92 माइनस में तीन हजार माइनस में चौबिस सो माइनस में तीन सो पचास अट सो माइनस चेस सो 56 दो सो पचास चेक करिये जी पी हाँ 620 स्वरी 56620 मेरे कैल्कुलेटर में यह दिख रहा है मैंने बोल गलत दिया 56620 और बाई साइड में और इधर कर देंगे हम टोटल उनसट चेस सो और टू आ जाएगा हमारा नेट प्राफिट माइनस चार सो माइनस दो सो माइनस एकत्तिस नो सो माइनस चार सो और माइनस बत्तिस सो बाईस पान सो भी सा रहा है अंसर मैंने क्यों इसका कैल्कुलेटर बड़ा खतरना आगा ये चौदा सो ठीक लिखा है मैंने 2400 एबनॉर्मल हाँ तो कितने 21-520 आंसर चेक करें आंसर चेक करें ठीक है अब ध्यान दीजिए सवाल देखो हम करते जा रहे हैं थोड़ा मैं स्पीड लेके चल रहा हूं लेकिन आप इसको एक बार आराम से देखिएगा और इस सवाल को दुबारा से करना है आपने चैप्टर में आप देख रहे हो कि घुमा फिरा कि अगर आपको बेसिक कंसेप्ट अगर स्ट्रॉंग तरीके से पता चल जाए तो आप सवाल को कर सकते हो थोड़ा आपको मैनेट करना होगा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि टाइम कम है नहीं तो मैं सारे सवाल बोर्ड पे कराता हूं अब अगर सारा सवाल करा हूं तो भी एक चैप्टर में उलच जाएंगे तो फाइदा नहीं है तो कुछ हैफ़ट आपको लगाना है आपको इसके सॉलीशन भी गीवन है सॉलीशन को भी देखके जो समझ में नहीं आता उस चीज के लिए हूं जैसे कि मैंने तीन-चार कुश्चन को मैंने समझा दिया वह आपने करने एट रहे ठीक है आगे देखते हैं कुछ और भी कर सकते हैं क्या हम कुश्चन 15 सिंपल है हो जाएगा सोला भी सिंपल है हो जाएगा सत्रा मेरे को लग तो नहीं रहा वाकी कैश इन हैंड ओपनिंग डेटर फिटर यह भी हो जाएगा आपका अब आपना बीस तक ट्राइ करेंगे सिंपल